उनतीस जनवरी का दिन और वही सुबह की अर्ली मॉर्निंग छः साढ़े छः बजे का समय, और थोड़ा सा आँख के ऊपर स्वेलिंग आ रखी है, शायद रात को कुछ काट गया। दोस्तों अब BUDGET को हमारे पास में अगर मैं काउंट करूँगा तो सिर्फ दो दिन बचे हैं, उनतीस, तीस, इकतीस। आज का दिन तो स्टार्ट हो ही गया। पहला दिन BUDGET का फर्स्ट ऑफ फेब और सेकंड जो आएगा <clears throat> वो होगी <clears throat> फेड की मीटिंग। फेड की मीटिंग का एक इंडिकेशन आपको दे देता हूँ। बाजार अभी स्टेबल है, मैं आपको कुछ इकोनॉमिक फैक्टर बता रहा हूँ जिनका कुछ असर आ सकता है, इसलिए जब पढ़ाता हूँ ना बच्चों को भी तो उनको ये कहता हूँ कि बेटा यहाँ पे कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होती, सब चीज़ों को अपना महत्व है, सब चीज़ों को ध्यान रख के चलना। मेरी बातों को लाइटली मत लेना जब पढ़ा रहा होता हूँ तो उस समय तो वो लिख रहे होते हैं हाँ सर आप इंडेक्स पढ़ा रहे हो, ठीक है, इंडेक्स का मतलब ये होता है, इंडेक्स का इम्पैक्ट कैसे आता है ये भी बताता हूँ साथ साथ। अब ठीक है, सारी चीज़ें आपको एक महीने की क्लासेस के अंदर तो नहीं आ पाती, लेकिन अगर आप ध्यान लगा के करेंगे तो डे बाय डे आप इम्प्रूव होते रहेंगे। मेरी कोशिश सिर्फ यही होती है आप लोगों को सिखाने की। यूएस का इंडेक्स 80 पॉइंट डाउन चल रहा है अभी, जो यूएस का फ्यूचर्स है, फ्यूचर चलते रहते चौबीसों घंटे। कॉमोडिटी एक इंडिकेशन दे रही है। मेरे एक स्टूडेंट ने मुझसे दो या तीन दिन पहले गोल्ड की कुछ राय पूछी थी, तब गोल्ड था दो हज़ार बाईस तेईस डॉलर और अभी गोल्ड आ रहा है दो हज़ार इकतालीस डॉलर। तो मैंने उसे यही कहा था, यार तुम मेरे से वैसे ही पूछ लिया कर कि गोल्ड के अंदर क्या होना है, इसके लिए इतना टेक्निकल इतना उधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं। गोल्ड की शक्ल बता रही है कि गोल्ड ऊपर आने वाला है और शायद आज गोल्ड ऊपर भी खुलेगा, उसका सौदा ऊपर कट भी सकता है जो उसने लिया। तो गोल्ड ऊपर की तरफ, यूएस के फ्यूचर हंड्रेड पॉइंट डाउन की तरफ, हैंगसेंग भी हंड्रेड डाउन, चाइना भी करीब करीब हंड्रेड डाउन, निकी अभी प्लस में, थोड़ी देर में माइनस में आ जाएगी। इसका मतलब ये इंडिकेशन नज़र आ रहा है कि हमारे बाजार कुछ माइनस में खुलने की उम्मीद जता रहे, बशर्ते नौ बजे तक बाजार प्लस में ना आए तो, <clears throat> क्योंकि फ्यूचर के मूवमेंट के साथ ही हमारा बाजार अपना खेल दिखाता है। जैसे ही दिन के अंदर भी वो नीचे गिरते हैं तो ये भी नीचे गिरने शुरू हो जाते हैं। जो लोग इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं उनको बता दूं, यूएस का फ्यूचर साथ में लगा लिया करो, काहे को इतनी टेंशन लेते हो, ये ऊपर ये नीचे ये कैंडल स्टिक बन रहे हैं, इतने सारे तुम ग्राफ देखते रहते हो। यूएस का फ्यूचर लगा लिया करो ना, दैट्स इट, बस वही तुम्हें बता देगा, ऊपर जाएगा तो ऊपर, नीचे जाएगा तो नीचे, उस पर ध्यान रखा करो। दस बीस पचास पॉइंट तो तुम्हें वैसे ही मिल जाएंगे। ये, ये चीज़, ये स्ट्रेटजी तुम्हें पाँच हज़ार रुपये लेके भी ना कोई नहीं समझाएगा, इसलिए बता रहा हूँ यूएस का फ्यूचर अपनी स्क्रीन पे लगा लो या मोबाइल पे, इन्वेस्टिंग पे या अदरवाइज किसी भी वेबसाइट पे। और जो तुम्हें इंट्राडे खेलने का ये निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर बीसियों हज़ार रुपए के कोर्स कर रहे हो ना, इधर उधर जाके ये चार्ट लगा के ऐसे हम जजमेंट कर लेते हैं, अरे कोई जजमेंट वजमेंट कुछ नहीं होती।
सिर्फ यूएस का फ्यूचर लगा लो, अगर झटके से वो बीस तीस पॉइंट गिर गया, अपने बाजार की बीस तीस पॉइंट की पिटाई हो जाती है। सौ में से पचानवे बार तुम्हारी जीत निकलेगी। मैं तो इंट्राडे खेलता नहीं हूँ, इसलिए तुम्हें बता रहा हूँ। अच्छा दूसरी बात, अब हम आते हैं SHARES के ऊपर। करीब करीब सारे शेयर हमारे चल चुके हैं, जिनके पास में भी पोर्टफोलियो गए हैं प्रीवियस, उन सब के पोर्टफोलियो ग्रीन होंगे, और एक शेयर नहीं सारे चले होंगे सारे। अगर उनको मैंने पैंतीस शेयर दिलवाए होंगे पोर्टफोलियो में, उनके ऐड करवाएंगे, पैंतीस में से इक्का दुक्का स्टेबल को छोड़ के ज़बरदस्त रिटर्न होगी सब में। अब समझ नहीं आ रहा कि जो नए लोग हमसे पोर्टफोलियो मांग रहे हैं उनके लिए मैं पोर्टफोलियो इसलिए नया क्रिएट कर रहा हूँ क्योंकि उनको हाई रेट पे नहीं चढ़वाना। जैसे मैं हमेशा बात करता हूँ कि हाई रेट पे नहीं चढ़ना, नीचे के रेटों पे शेयर को पकड़ना है। तो अब उसमें कंपेयर कर रहे हैं कि नीचे वाले शेयर कौन से बचे हैं या और कुछ नए निकालें। जैसे स्टूडेंट से डिस्कस हो रही है तो उनके लिए नए पोर्टफोलियो भी बनाएं। तो थोड़ा सा जो पोर्टफोलियो मांग रहे हैं उनको बता देता हूँ, थोड़ी सी वेट कर लो, अभी शांति रखिएगा। अभी बाजार के अंदर रोज़ रोज़ काम करने की भी जरूरत नहीं है। जिनके पास एन बी सी सी पड़े हैं, अगर उन्हें देखो, अगर तो आप लॉन्ग टर्म हो तब तो मेरे से पूछना मत, ये उनके लिए जो स्विंग ट्रेड ले रहे हैं। एन बी सी सी एक सौ बीस के काफ़ी नज़दीक खड़ा है, <clears throat> हैवी क्वांटिटी है तो पिचहत्तर परसेंट शेयर सेल कर देना, पच्चीस रख लेना ताकि पछतावा ना रहे, कहीं भाग ना जाए ना डेढ़ सौ तक। इसलिए कह रहा हूँ, मुझे थोड़ी पता है <clears throat> कि डेढ़ सौ तक जाना या नहीं जाना। एन बी सी सी एक सौ बीस के आसपास भी आपको एग्जिट का मौका मिलेगा, एस जे वी एन में भी एक सौ बीस के आसपास एग्जिट का मौका मिलेगा। जी एस एफ सी में आप देख सकते हैं टेन परसेंट का ट्रेड लेना है या ट्वेंटी का लेना है, मुझे तो रखना पड़ेगा क्योंकि नीचे से भी हमने खेला था और अभी भी मुझे ठीक लग रहा है जी एस एफ सी। आज़ाद का बड़े दिन से स्टेबल उसी पॉइंट के ऊपर जाके खटका लगा के बैठा हुआ, हिलता ही नहीं है। आज़ाद को रख के बैठेंगे। और जी एम डी सी भी किसी दिन चल सकता है, अभी तो ऊपर से पाँच सौ कुछ मार के नीचे चार सौ पचपन के आसपास चल रहा है। और एच एल वी, हाँ एच एल वी की बात बताता हूँ, यही एच एल वी जब उनतीस रुपये था ना तो आप बत्तीस तैंतीस के टारगेट टारगेट की बातें करते थे जिनके पास भी पड़े थे। अब यही एच एल वी सैंतीस हो रखा है तो आप लोगों को बेचना नहीं आ रहा, क्या मतलब पूछते क्या हो, मुझे तो समझ ही नहीं आता। उनतीस कड़ा था, रोज इतने मैसेज आते हैं, सर बत्तीस कब आएगा, सर मेरा रेट इकतीस का है, बत्तीस कब आएगा, तैंतीस कब आएगा, एक एक दो दो रुपए के लिए आप खेलते हो। उनतीस रुपये वाला आप सैंतीस रुपये जाके खड़ा हो गया, छत्तीस रुपये कुछ पैसे, तो उसके लिए पूछ रहे हैं निकालें ये क्या करें, लॉजिक नहीं मैच करता। जिनके पास लॉन्ग टर्म के लिए पड़ा है वो तो बेचते ही नहीं है, और ज़्यादातर स्टूडेंट्स ऐसे ही तैयार करता हूँ। <coughs> आप लोग तो अभी दो महीने से टच में आए हो, जितने स्टूडेंट्स पुराने हैं तो एनबीसीसी को छोड़कर जिसने एग्जिट होना है एग्जिट हो लेना, जिसने रखना है रख लेना। काफ़ी सारे SHARES हैं, हर किसी के बारे में बता नहीं सकता। BUDGET पे मैंने आपको एक या दो दिन पहले कॉल एंड पुट ऑप्शन बताई थी, तो काफ़ी सारे नेगेटिव कमेंट्स भी आते हैं, ये नहीं चलने वाला, वो नहीं चलने वाला। बेटा ये तो किसी को पता ही नहीं है कि चलने क्या वाला है, इस वजह से आपको बता रहा हूँ। किसी ने भी मेरे कहने से, जितने मेरे स्टूडेंट्स हैं उनको बता दूं, किसी ने भी मेरे कहने से कोई कॉल एंड पुट ऑप्शंस नहीं लेनी। जो मैंने आपको इक्कीस हज़ार वाली पुट और इक्कीस आठ सौ वाली कॉल बताई थी फरवरी लास्ट की, वो नहीं लेनी। उसका कारण है, पहले आज वो कॉल एंड पुट मैं लूँगा, उसकी रील बना के डालूंगा। पहले राजा जाएगा आगे। आजकल क्या होता है, अब जब बॉर्डर पे लड़ाई होती है ना, तो आजकल कमांडर शहीद होते हैं, देखा होगा आपने, सिपाही कम होते हैं, लेफ्टिनेंट कमांडर जो होते हैं, कैप्टन जो होते हैं, वो शहीद होते हैं, वो आगे जाते हैं टीम को लीड करने के लिए। तो पहले टीम को लीड करने के लिए मैं जाऊंगा, ताकि कुछ लोगों का भ्रम भी ख़त्म हो जाए कि इन्होंने बोल दिया तो ऐसा कुछ नहीं हो रहा कि इनके बोलने से कुछ हो जाएगा। मैं एक जजमेंट लगा के चल रहा हूँ। आप लोग सिर्फ पेपर ट्रेड लीजिएगा, कोई भी ट्रेड मत मारिएगा। जितने स्टूडेंट्स हैं, जितने फॉलो करने वाले, ट्रेड मत मारिएगा, पेपर ट्रेड लीजिएगा। मैं अपने पैसे लगा के अपना ट्रेड लूँगा इसी पोजीशन में, उसकी एक रील दोपहर को डालूंगा बारह एक बजे के आसपास, जब पोजीशन ले लूँगा और देखता हूँ कि मेरे ट्रेड के साथ क्या होता है। बाकी देखेंगे कि दो या तीन तारीख तक, यानी कि एक तारीख का BUDGET है, फिर दो या तीन तारीख तक माहौल में क्या गर्मी आएगी, क्या ऊपर होगा, क्या नीचे होगा। अब तो मैं इसी वजह से मैं मंथली वाली ले रहा हूँ कॉल एंड पुट ऑप्शन, कि मुझे लग रहा है कि मूवमेंट थोड़ी आ सकती है ज़्यादा। अच्छा, आपको इसका लॉजिक समझा देता हूँ कि लॉजिक क्या है। आप लोगों से मैं पूछूं कि अगर market के अंदर डेली आजकल कितनी मूवमेंट होती है, तो आप लोग कहेंगे सर दो सौ ढाई सौ तो आजकल मजाक में market मूव कर रही है। तो दोस्तों, जब दो सौ ढाई सौ मजाक में मूव कर रही है सिंगल डे, तो जब हम इक्कीस चार सौ वाली निफ्टी में इक्कीस हज़ार और इक्कीस आठ सौ खड़े हैं, तो क्या चार सौ पॉइंट की मूवमेंट नहीं आ सकती? दो दिन में आए, तीन दिन में आए, चार दिन के अंदर आए, सिंगल में भी आ सकती, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। नीचे आए, ऊपर आए, वट एवर, वो कहीं भी जाए, उससे हमें कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि we are not a technical analyst, हम टेक्निकल एनालिस्ट नहीं है। हम तो सिर्फ एक जजमेंट लेते हैं कि market कहाँ को मूव करेगी, ऊपर या नीचे। तो जो निफ्टी वाला सौदा है उसमें आप लोग ट्रेड नहीं लेंगे, मैं तो आपको यही समझाना चाहूँगा। और जिनको समझ में नहीं आ रहा वो तो बिल्कुल भी मत लेना, ये बड़ा खतरनाक खेल है जिसको आप इतना इजी सोच रहे हो।
मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि अगर मैंने बोल के ट्रेड नहीं लिया तो लोग कहेंगे कि जो राजा है वो तो खुद ही डर गया। तो राजा डरता नहीं है, राजा आज मैदान में उतरेगा, ट्रेड की वीडियो बना के डालेगा। मैं उन लोगों की तरह नहीं हूँ जो लोग टीवी पे दिखाते हैं कि हमारी वर्थ 50 करोड़ 20 करोड़ है और लोगों को कोर्स करा रहे होते हैं और ट्रेड कितने का लेते हैं, मात्र 2 लॉट का, यानी कि 5 10 15 हज़ार का। अरे यार करोड़ों की तुम बातें कर रहे हो, लाखों का ट्रेड तो मारो। तो मैं तुम्हें आज ट्रेड लगा के दिखाऊंगा। अभी तो हमने तो कोई करोड़ों की बात नहीं करी है, लेकिन एक नॉर्मल सा ट्रेड आपको लगा के दिखाऊंगा निफ्टी के अंदर अपसाइड और डाउन साइड की जो स्ट्रेटजी है। और आपको ये बता दूं, स्ट्रेटजी कुछ नहीं होती, मार्केट के अंदर जजमेंट होती है। जजमेंट करना ही सबसे बड़ी चीज़ है। स्ट्रेटजी क्या है? कोई शेयर ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, इसमें क्या स्ट्रेटजी बता रहे हो आप लोगों को? आप जो चार्ट पैटर्न पे रीड कर रहे हो, ये भी क्या स्ट्रेटजी है? ये चार्ट क्या है? व्हाट इज ऊपर नीचे होना? जजमेंट करके बताओ ना शेयर क्यों चलेगा। और दूसरी तीसरी बात, प्लीज़ हाथ जोड़ के विनती है, जो स्टूडेंट्स ये बोल रहे हैं कि सर आप इस वाले शेयर का नाम ले ले दीजिए या ये वाला मेरे पास फंसा हुआ है, तो भाई मेरे कहने से शेयर नहीं चलते। तुम लोग क्यों मुझे जुआरी बनाने की कोशिश कर रहे हो? मेरा काम है लोगों को पढ़ाना, गाइड करना। आप लोग मुझसे अगर ज़बरदस्ती फोर्सफुली ये प्रेशर करवाना चाह रहे हो कि सर आप इस शेयर का नाम ले दो ये चल पड़ेगा, तो ये आपकी गलतफहमी है। मेरे बोलने से ऐसे शेयर नहीं चलते। मेरे बोलने से शेयर चलते होते तो ये पढ़ाना छोड़ के सुबह ये 11 मिनट या 12 मिनट की वीडियो बनाने से अच्छा, ऐसे भी कोई पैसे भी नहीं आते उसमें। आपको क्लियर कर दूं, आपके अकाउंट की स्टेटमेंट भी दिखा दूंगा। अभी यूट्यूब फेसबुक से ऐसा कुछ नहीं आता। कई लोग सोचें ये तो व्यूज़ बढ़ाने के लिए करते हैं। वो जब लाखों में चैनल चलते हैं ना, लाखों व्यूज़ आते हैं, तब अर्निंग आनी स्टार्ट होती है। अभी कुछ नहीं आता हज़ारों के अंदर। तो अभी हमारे फॉलोअर्स हैं ही कितने। तो मेरे बोलने से Stock नहीं चलते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो प्लीज़ हाथ जोड़ के विनती है, मुझे पढ़ाने दो, मुझे जुआरी मत बनाओ। तुम लोग बार बार फोर्सफुली व्हाट्सअप करते हो, बोलते हो फ़ोन करके सर ये सौदा मेरे पास था, आपके कहने से चलता है। मैं बोलता हूँ आपको तुक्का है, तो आप कहते हो कि नहीं 2 महीने से तुक्के थोड़ी लग रहे हैं, हर शेयर में तुक्के थोड़ी लगते हैं। अरे भाई हर शेयर में तुक्के लग रहे हैं। मैं तो यही कहना चाहूँगा, काहे को ये इसके पीछे पड़ गए हो कि मैं बोलूँ शेयर चले, तुम लोग ले लो और 2 4 5 रुपये ऊपर निकल जाए तो तुम कहो कि आज हमने कमा ली। ठीक है, G S C, G S F C हमने दो सौ छियानवे सत्तानवे में लिया था, 10 रुपये की चाल दे गया लेने के साथ। अब मुझे नहीं पता क्यों चल रहा है, बट मैं फिर भी कहूँगा ध्यान दो समझने पे STOCK MARKET को। कितने दिन यूँ चलाते रहोगे शेयर कि आप मेरे बोलने से चल रहे हैं? क्या कभी लॉन्ग टर्म में INVESTMENT करके फंडामेंटल्स टेक्निकल पढ़ के वर्थ, अपनी वर्थ बनाने की तरफ नहीं जाओगे क्या, या इन्हीं चक्करों में पड़े रहोगे एक दो रुपये के अंदर? तो इसलिए अच्छा, जिनके पास कम पैसा है वो तो इस चैनल को छोड़ देना जो इंट्राडे ट्रेड ले रहे हैं, कि ये इंट्राडे ट्रेडिंग का चैनल नहीं है। आपके पास घनश्याम जैसे और भी काफ़ी सारे हैं ऐसे प्लेटफॉर्म जो ट्रेड करवाते हैं। आपने देखा होगा इधर उधर दिल्ली के आसपास कई लोगों ने इंस्टीट्यूट खोले हुए, दिन रात पढ़ाते हैं ट्रेडिंग करने का। वो ज़्यादा बेटर वे आपके पास में, क्योंकि वो थोड़े थोड़े पैसे आपको निकालना सिखा रहे हैं। और प्रभु करे आपको थोड़े थोड़े पैसे रोज़ आ भी जाएं, वैसे आते नहीं हैं। मैंने आपको ये चीज़ बताई भी थी कि जुए के भगवान थे नल और नील, और उनको वरदान था ब्रह्मा का, क्योंकि ब्रह्मा के वो पुत्र थे। उन्होंने ये बोला था कि जुआ खेलने वाले की हमेशा हार होगी। जब भगवान कृष्ण पांडवों को नहीं बचा पाए तो क्या आप लोग अपने आप को पांडवों से भी ज़्यादा इंटेलिजेंट और पांडवों से ज़्यादा अच्छे इस तरीके से उस समय के जो लोग थे उनसे ज़्यादा बढ़िया मानते हो? वरदानी पुरुष थे वो, उनके माता पिता, उनका साथ, भगवानों का साथ। जिस भगवान की शक्ल आपने आज तक देखी नहीं, जिसको आप पूछते हो, भगवान उनके साथ खड़े थे, उनके साथ खाना खाते थे। सोचो क्या निडर साहस होगा उनका जिसके साथ भगवान खड़ा, उनको काहे का डरना था। उनको भी भगवान ने एक इंडिकेशन दिया था कि जुए में उनको भी हरा के बताया था कि जुए में हर किसी की हार होती है। तो ये आपके लिए भी एक इंडिकेशन है। समझ जाओ, समझ जाओ, मत ट्रेडिंग करो, मत इंट्राडे के चक्कर में रहो। ये कॉल पुटे इंट्राडे में सब मरवा देंगे आपको। मैं रोज रोज ये ऑप्शंस की बातें नहीं बताता, मेरे पास मैथमेटिकल कैलकुलेशन की स्ट्रेटजी है, बट आप लोगों तक अभी ये तीर चलाना नहीं चाह रहा। जब समय आएगा तो इसका भी इस्तेमाल करेंगे, रखे हुए हैं कुछ तीर संभाल के। जब समय आएगा तो कोर्स कोर्स के अंदर डाल लूँगा कुछ चीज़। वो जो हमारा कोर्स है रिकॉर्डेड वाला, उस कोर्स के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें डाली गई हैं। एक साल तक उस कोर्स में आपको डेली पढ़ाऊँगा। जो साठ सत्तर वीडियो डालूंगा ना, बेसिक से लेके एडवांस तक की डेफिनेशन से लेके कि ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये सारी चीज़ें, फंडामेंटल, थोड़े बहुत टेक्निकल, सेक्टर रीड करने, वो तो है ही है। वैसे भी दो एक साल का टाइम पीरियड की वो फीस है पाँच हज़ार नौ सौ या छः हज़ार के आसपास जो भी रखी जाएगी जीएसटी लगा के। एक साल तक आप मेरे टच में रहेंगे, एक साल तक रोज़ वीडियो आएंगी उसके अंदर। तो आप सोचिए कि एक नॉमिनल रेट के अंदर आपको कितनी स्टडी मिलेगी। तो स्टडी करना सीखो, व्हाटएवर किसी से भी करो, ज़रूरी नहीं कि हमारे से कोर्स लो। मैंने तो एक बड़ा नॉमिनल सा रेट बना के दिया आप लोगों को। लोग तो अट्ठारह अठारह हज़ार रुपये एक महीने का कोर्स लेके भी पढ़ा रहे हैं। मैं खुद भी पढ़ाता हूँ, जो लोग मेरे से लाइव पढ़ते हैं उनको मैं बता दूँ जीएसटी के साथ थर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास बैठती है मेरी फ़ीस। जो लोग पर्सनली पढ़ते हैं one to one live class, उनको बता दूँ। तो अब सारे लोग तो नहीं पढ़ सकते क्योंकि महीने के अंदर तीस चालीस लोगों को पढ़ाता था, अब उनको भी कम करके पच्चीस तक लेके आऊँगा। तो ये रिकॉर्डेड कोर्स पूरे वर्ल्ड के अंदर गदर मचाएगा, पूरी जान लगा दूंगा इसके अंदर पढ़ाने के कि कोई इसको बीट ही ना कर पाए।
तो इन दो तीन दिन थोड़ी सी शांति रखो, पुराने वाले शेयरों के अंदर स्टेबल रहो, जिसको जहाँ से मौका मिले प्रॉफिट की भी बुकिंग करना, बट लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर अपनी सीट पे टिक के बैठना, वो ना हिले, वो अपनी सीट पे डगमगाए ना, छोड़े ना अपनी सीट के सर ने बोल देता हूँ प्रॉफिट बुक करके निकल जाऊँ। नहीं, तुम्हारे लिए नहीं है ये वीडियो, तुम्हारे लिए तो एक ही गुण है, the stocks are not for selling, shares बेचने के लिए होते ही नहीं है, ये तो हमारे बच्चे हैं। दस हज़ार लोगों ने भी अगर मेरी बात मान ली और SHARES को अपना बच्चा बना लिया तो याद रखोगे कोई टीचर मिला था, कोई बंदा मिला था। क्योंकि जब मैं तुम्हारी उम्र में था मुझे आज तक कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला, नहीं तो मेरे पास भी एक पचास से सौ करोड़ की वर्थ जरूर होती। तो अब मैं तुम्हारे लिए आ गया हूँ तो कुछ सीखो, गाइड करो, बशर्ते इसके सर आप इस शेयर का नाम ले दो ये चलने वाला, अरे भाई मेरे कहने से नहीं चलता। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोपहर में जब मैं ट्रेड लूँगा तो वीडियो बना के डालूंगा आपके लिए। पहले राजा जाएगा आगे शहीद होने के लिए, उसके बाद में सेना जाएगी।